Hello students, good morning to you all, welcome back to English classes. आज मैं आपको बताऊंगा कि Article कैसे लिखा जाता है। जी हाँ, यह एनिमेटेड वीडियो होगा। सबसे पहले Article में आप एक कैची टाइटल, शीर्षक प्रयास करते हैं और कोशिश करते हैं कीप इन इन शॉर्ट टू से फाइव वर्ड्स का। फॉर एग्जाम्पल यहाँ दिया है how reading change my life, तो इस तरह से हम करते हैं। फिर ऑर्गेनाइजेशन में try to entertain, use sub headings, work with number and bullets, घबराए नहीं, सब focus your topic theme, you have to draw the reading. तो आप ध्यान रखेंगे जैसे how reading can change your life, और फिर यहाँ आप देख सकते हैं कि being afraid of everything, my first book, और इस तरह से ये ऐसे। तो Article लिखने के लिए सबसे पहले कैची वो हो, और इस तरह से आप जान जाएं कि take care of the introduction and the ending, मतलब tie the end to the beginning, tie the end to the evening and beginning. सबसे पहले आप अटेंशन, ध्यान दें, don't put unrelated idea. आप कभी भी उस आइडिया को नहीं रखेंगे जो अनरिलेटेड हो in your article. The reader should follow your train of thought. Readers, पाठक, ताकि आपके थॉट्स को क्या कर सके, जान सके। इस तरह से आप इंट्रैक्शन को फॉलो करेंगे, तीन पैराग्राफ लिखेंगे। तो writing an article should be fun for the reader and for you. ये दिमाग में आप ज़रूर रखे रहें कि जो आप Article लिख रहे हैं तीन पैसे का, घबराए नहीं। मैं इसे जो है पूरा इसका format अब बताने जा रहा हूँ। Article writing format, सबसे पहले लिखते हैं टॉपिक, और ये बहुत बड़ा नहीं लिखते हैं। फिर लिखते हैं बाई, जो नाम दिया रहता वो क्लास का नाम, ठीक है। और फिर इसे हम तीन पैराग्राफ में लिखते हैं। तो फर्स्ट पैराग्राफ जो होता है वो होता है इंट्रोडक्शन का, इंट्रोडक्शन अबाउट the topic, हम टॉपिक के बारे में इंट्रोड्यूस करते हैं। सेकेंड जो पैराग्राफ होता है, यहाँ देखिए मैंने स्पष्ट लिख भी दिया है, ये होता है मेरिट एंड डिमेरिट। जो भी टॉपिक के बारे में आप लिख रहे हैं उसका मेरिट क्या है और डिमेरिट क्या है टॉपिक का। जैसे यदि आप लिख रहे हो कि ऑनलाइन क्लासेज, तो ऑनलाइन क्लासेज के क्या मेरिट हैं, क्या डिमेरिट हैं। Cause effect of the topic, कारण क्या है, जैसे पॉपुलेशन पे लिख रहे हो तो पॉपुलेशन बढ़ने के क्या कारण है, इफेक्ट क्या है। थर्ड पैराग्राफ में हम डालते हैं व्हाट गवर्नमेंट मीडिया पीपल, मतलब सरकार क्या कर रही है, मीडिया क्या कर रहा है, लोग क्या कर रहे हैं और इन्हें क्या करना चाहिए ताकि जो कंडीशन है टॉपिक का, जो इशू गिवन टॉपिक है उस बारे में सरकार मीडिया के लोग क्या कर रहे हैं। और ये जो लास्ट होता है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, फोर्थ पैराग्राफ, ये होता है कंक्लूजन का, पूरा का पूरा होल Article का निष्कर्ष क्या है। तो इस तरह से Article लिखते समय घबराए नहीं, ये आपका।